चीता वर्सिस लेपर्ड एक दूसरे के जानी दुश्मन चीता और लेपर्ड यानि तेंदुआ बहुत माइनों में एक जैसे हैं सेप्टेमबर 2022 में नामी बिया से कुछ चीता इंडिया लाए गए पियम मोदी के बड़े पर और कुना नैशनल पार्क जो की मध्यबर देश में है उनको दे दिये गए याद रखिए 1952 में चीता इंडिया से विलुप्त हो चुके थे इस नैशनल पार्क में तेंडूए पहले से मौजूद है लेकिन उन लोग ने एक इलेक्टरिक फेंसिंग से एक सेपरेट एरिया रिजर्व करा चीता के लिए ताकि इनका गैंग वार ना छड़ जाए दोनों ही जंगल के टॉप शिकारी में आते हैं और दोनों की ही स्पीड बहुत अद्भुद है अटलिस्ट हम इनसानों जिसमें की मशूर यूसेन बोल्ट भी आते हैं उनसे भी बहुत तेज आईए इसको समझे जाने दुनिया तस मिनट में चीता की बोडी काफी स्लिम और ट्रिम होती है हालकि इसके मतलब ये बिलकुल नहीं कि वो कहीं से कमजोर है क्योंकि याद रखे चीता इस फास्टेस लैंड अनिमल जो की 100 किलोमेटर पर आवर से भी जादा की टॉप स्पीड टच कर सकता है जो की इसकी बोडी शेप के कारण भी पॉसिबल हो पाता है मीस मसल में तो दम हो गाई ना पर हाँ इसका जो छोटा होता है इसलिए जादा लड़ नहीं सकता नहीं शेर के स्टाइल में अपने शिकार को एक ही बार पे निप्टा सकता है अब लेप़र्ट या तेंदुए की बात करें तो उपकी बोडी किसी जानवर वाले बोडी बिल्डर की तरह चोड़ी होती है वो चलता है तो ऐसा लगता है कि मौत खुद चल के आ रही है ऐसे ही नहीं कि इनसानों में भी तेंदुओ का खौफ रहता है इसके बावजूद ये छुपके शिकार करने में बहुत बड़े एक्सपर्ट होते हैं तो ज़रा चहाडियों से बचके डिफरेंस लुक्स लुक्स की बात करें तो चीता को सबसे अलग बनाती है उसके फेस पर जो टीर जैसा मार्क होता है साथी चीता की स्किन पर बहुती क्लियर ब्लैक स्पॉर्ट होते हैं अब लेपर्ट की बात करें तो उनकी बॉड़ी की मार्किंग का स्टाइल एकदम ये अलग होता है ये ऐसा होता है कि इनको शिकार के टाइम छुपने में भी हेल्प होती है अब क्योंकि उनका जौ छोटा होता है तो वो बोन्स नहीं तोड़ सकते और साथ ही वो ग्रूप्स में रहना पसंद करते हैं अब लेपर्ड की बात करें तो मोसली रात में शिकार करते हैं और अपने शिकार को किसी पेड़ पर चड़ कर खाते हैं बड़ीया मसाला डाल कर नीचे कमेंट्स में हमें बताइए कि आपका फेवरिट फूड कौन सा है अब लेपर्ड का जौब बड़ा और स्ट्रॉंग होता है तो वो अराम से बोन्स भी ब्रेक कर सकते हैं पर हाँ लेपर्ड यूजरी आपको केले ही मिलेंगे क्योंकि यहीं इनका स्टाइल है कुछ इनके स्टाइल यासा यह बाबुराओ का स्टाइल है अब अगर फाइटिंग की बात करें तो जो फिजिकल एडवांटेज है उसमें वन और वन तो तेन दुआ ही जीतेगा पर अगर चीता अपने भाई भेहनों को बुला लाए तो शायद बाजी पलट सकती है पर आपकी उमीद यह होनी चाहिए कि आप यह लाइव ना देखें क्योंकि वरना यह दोनों लड़ाई भूलके आपको जरूर खा जाएंगे अब खाने की बात हो रही है तो पास्ता नोडल्स आलू की डिशीज हम में से बहुत लोगों को पसंद है पर यह फेमस फूर्ट्स आखिर आए कहां से इनकी मज़ेदार ओरिजिन स्टूरीज के लिए चेक आउट करिया आपकी लेफ्ट साइड वाले लिंक और चैनल का सबसे रीसेंट वीडियो आपको मिलेगा आपकी राइट साइड वाले लिंक में तो मिलते हैं इन वीडियो में